गाइस, यूट्यूब के इतिहास की सबसे बड़ी गेमिंग कंट्रोवर्सी में आपने पिछले वीडियो में ये देखा कि कैसे पारस सिंह, जो लुधियाना पंजाब से एक गेमिंग क्रिएटर है, उसको मारा गया, पीटा गया क्योंकि उसने कार्डिंग स्कैम के बारे में बात करी थी। और इसलिए पिछले वीडियो में हमने डीप रिसर्च करी, तीन एविडेंस दिए पुलिस को जिससे सहायता मिले, कैसे उसने एक वायलेंट थ्रेट के स्क्रीनशॉट को फेक बताया, पर हमने ऑडियो सामने रख दिया, वो बार बार पारस का फोन नंबर क्यों मांग रहा था, और तीसरा कैसे उसने डिंगटोन नंबर्स यूज किए जिनको ट्रेस नहीं करा जा सकता। जो इस मामले में इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर्स हैं, पारस ने उनको भी ये वीडियो भेजा और आप सब लोगों ने भी इस वीडियो को बहुत शेयर किया, जो कि बहुत काबिल तारीफ है। I am very proud of you. तो जहां पहले वीडियो में आपने तीन एविडेंस देखे, इस वीडियो में हम कुछ बॉम्ब फोड़ने वाले हैं। दिल थाम के बैठिए। इस वीडियो में हम बात करेंगे यूट्यूब पे, सोशल मीडिया पे पहली बार आप वो फुटेज देखेंगे, CCTV footage, जहां ये लोग भाग रहे हैं। वीडियो वायरल करने वाली फुटेज नहीं, ये सीरियस मामला, सीरियस फुटेज, रियल फुटेज आप देखेंगे। दूसरा, एफआईआर जो हुई है इस मामले में, उस एफआईआर की कॉपी आप देखेंगे। मिस्ट्री ऑफ daku villain, उसको सॉल्व करेंगे आज। चौथा, मैंने करीबन 19 साल बहुत सारे इंडस्ट्रीज और बहुत सारे डोमेन्स में काम किया, जैसे टेलीकॉम, बैंकिंग, और उसी एक्सपीरियंस को यूज करके कुछ पांच तरीके मैं प्रस्तुत करना चाहूंगा जिसको मुझे लग रहा है पुलिस अभी यूज नहीं कर रही है पर कर सकती है। और पांचवा, मेरा मैसेज गेमिंग कम्युनिटी के लिए, दिल थाम के बैठिए, लेट्स गो। तो सबसे पहले बात करते हैं daku villain की मिस्ट्री क्या है, कौन है daku villain. तो गाइज, बहुत लोग ऐसा समझ रहे हैं कि ये गुजराती जो वॉइस ओवर करता है daku villain के चैनल के लिए, वो गुजराती ही daku villain है, पर ऐसा नहीं है। अब पता चल गया है कि daku villain चैनल का ओनर अमृतसर पंजाब से है। ये जो बैंक रिसीट है जो देखी जा सकती है, इस सबूत के मिलने से एक बात साफ हो जाती है कि जो गुजराती आवाज है वो है जस्ट द एंकर, वो है उस एंकर की जो ये चैनल चला रहा है, पर जो ये रिसीट है वो इस इंसान की है जो ओन करता है इस बैंक अकाउंट को, जो कि एक्सिस बैंक पट्टी अमृतसर तरन तारण डिस्ट्रिक्ट वहां का है। मतलब जो असली daku villain है वो गुजरात में नहीं है, वो अमृतसर पंजाब में है। अब बात करते हैं जो एफआईआर कॉपी है उसमें क्या लिखा गया। इसमें करीबन पांच सेक्शंस डाले गए हैं। पहला सेक्शन 452 घर में बिना इजाजत के घुसने के लिए। सेक्शन 323 जानबूझकर हर्ट करने के लिए। सेक्शन 506 मारने की धमकी के लिए। यही वही क्लॉज है जिसके बारे में मैंने लास्ट वीडियो में बोला था कि ये लगना चाहिए। IPC section 148 deadly weapons carry करने के लिए। सेक्शन 149 झुंड बना के, ग्रुप बना के एक कॉमन ऑब्जेक्टिव के लिए किसी को मारने के लिए इकट्ठा होना। एक और चीज मैं कवर करना चाहूंगा गाइस, कई लोग ये भी बोल रहे हैं कि भाई यो जो पारस ने वीडियो बनाया उसमें उसका लेफ्ट हैंड इंजर्ड है, बाद में जब खालसा उनके घर गए तो राइट हैंड इंजर्ड है, ये हैंड कौन से इंजर्ड है? तो गाइस ये ना बेकार के दिमाग मत लगाओ। Obviously when the person will take a selfie तो there'll be an inverted image, तो वो दूसरा हाथ दिखेगा। बट जो खालसा साहब अपने व्लॉग में दिखा रहे थे वो फ्रंट कैमरा नहीं, वो रियर कैमरा है, तो उससे जो हैंड दिख रहा है वो सही है। इस रिपोर्ट में जो पूरी डिटेल है वो पंजाबी में, जैसा आप देख सकते हैं, कई लोगों को नहीं समझ में आएगी, जो पंजाब से हैं वो समझ सकते हैं, पर अगर आपको नहीं समझ में आती तो इसका पूरा हिंदी उच्चारण पारस ने अपनी आवाज़ में रिकॉर्ड करके भेजा है। मैंने वो अपलोड करा है दूसरे चैनल पे, peepoye Xtra, आप वो देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अब आते हैं उस चीज़ पे जिसको देखने के लिए दिल थाम लेना, क्योंकि आप देखेंगे उन लोगों के चेहरे जिन लोगों ने काम किया। आप देख रहे हैं अपनी स्क्रीन पे वो CCTV footage जो पहली बार इस मामले में सोशल मीडिया पे शेयर करी जा रही है। ये छह लोग ट्रिपलिंग करके, दो बाइक पे और एक सरदार जो लोकल था जो इनको रास्ता दिखा रहा था, ये डुगरी डिस्ट्रिक्ट तक ही रुक गए और ये बाकी के छह लोग आगे चले गए। और इस वक्त इन्वेस्टिगेशन प्रोसेस यहां तक पहुंच गया है कि इन लोगों ने यहां तक सीसीटीवी कैमराज में इन सबको कैद कर लिया और आगे भी, बहुत आगे तक भी एक गांव पड़ता है वहां तक भी, और आगे भी ट्रेस कर रहे हैं, जो इनकी डेस्टिनेशन है वहां तक पहुंच जाएगी पुलिस। और मुझे हंड्रेड परसेंट ये यकीन है कि अगर हम जो गूगल सपोर्ट है या यूट्यूब सपोर्ट है उसके पास जाएं, उनके बैक एंड टीम के पास जाएं जो कि पुलिस कर सकती है, तो obviously they will get all the data about his channel और फ्रॉम the channel, because जो चैनल जो भी मोनेटाइज होता है वहाँ पेमेंट आती है, पेमेंट आती है उसके लिए बिजनेस एड्रेस चाहिए होता है, उसके लिए पैन कार्ड चाहिए होता है, तो सारी डिटेल निकलवा सकती है police. It's not a big deal. जो सीसीटीवी कैमराज आप ट्रैफिक पुलिस डिपार्टमेंट से कोऑर्डिनेट करके एग्जैक्ट उन लोकेशंस को आइडेंटिफाई करिए जहां कि कैमराज हाई क्वालिटी के हैं, जहां कैमराज एचडी हैं, जहां चलान होते हैं स्पीड के, वहां उनकी नेम प्लेट जहां नहीं दिख रही इन इमेजेस में वो दिखेगी, उससे ही मामला थोड़ा एक्सपेडाइट हो सकता है। पैरेलली आप उनको पहुंचा दो उनकी डेस्टिनेशन पर, जहां भी नंबर प्लेट दिखे वो कैप्चर करके obviously then contact the transport department and then get the details, licence details and all the owner details etcetera. ये दूसरा। तीसरा, contact the banking division of Axis and tell them that this is the case, get the details of the owner. और वो कहां से मिलेगा? कॉन्टैक्ट बीजीएमआई टीम। आप उस आईडी को निकलवाइए, उसकी डिटेल्स देखिए, बहुत सारी इन गेम परचेजेज हुई होंगी, आराम से डिटेल निकल जाएगी। और उन दोनों को कोऑर्डिनेट करने दीजिए। जब तक डिपार्टमेंट्स कोऑर्डिनेट नहीं करेंगे, टेक्नोलॉजी का साथ नहीं मिलेगा, कुछ नहीं होगा। गुरमैल सिंह साहब भटकते रहेंगे एक हफ्ता और उन्होंने मांगा है, पारस से बोला है। मैं यहाँ अरविंद केजरीवाल जी और भगवंत मान को भी कहूँगा, आप लोग उनको टैग कर सकते हैं, आगे आपके लिए कुछ काम है कि कैसे आप इस चीज़ को आगे शेयर करेंगे जिससे इस इन्वेस्टिगेशन में हमें स्पीड मिले। और गाइस लास्ट, डिंगटोन कंपनी, उसको कॉन्टैक्ट किया जाए, पता करा जाए कि ये जो नंबर्स इशू हुए हैं जो सामने दिख रहे हैं, क्या ये टेम्पररी हैं या इनको ट्रेस किया जा सकता है। ऑब्वियसली पुलिस ट्रेस नहीं कर सकती, पर डिंगटोन कंपनी जो बेच रही है धड़ल्ले से इन नंबर्स को, क्या उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी कुछ नहीं है? क्या गवर्नमेंट कुछ रेगुलेशंस इंट्रोड्यूस कर सकती है उन पर प्रेशर बनाना चाहिए कि डेटा शेयर किया जाए, किसने परचेज किए नंबर्स। तो ये पांच तरीके हैं गाइज, बट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट तरीका पता क्या है? मैं एक रिसोर्स पूल बना रहा हूँ, एक गूगल ड्राइव पे ओपन सोर्स लिंक डाल रहा हूँ। अगर आप इस लिंक पर रजिस्टर करते हैं तो आपको एक्सेस दे दूंगा उसका, और आप अगर आपके पास कोई भी प्रूफ है तो आप वहां उसमें डंप कर सकते हैं, जिससे जब भी नेक्स्ट वीडियो, बिकॉज मैं स्टोरी को चेस करता रहूंगा जब तक स्टोरी यूट्यूब कम्युनिटी की स्टोरी है, ये मैं छोड़ूंगा नहीं, मैं और कंटेंट डालूंगा जैसा मैं डाल रहा हूं, बट ये स्टोरी चेस करूंगा। तो आप अगर कोई ऐसा पुख्ता सबूत शेयर करते हैं, you don't have to you know put your name. अगर आप चाहते हैं तो अपना नेम बताइए, नहीं तो एनोनिमस भी रहकर आप उस पूल में, उस लिंक पे इस चीज़ को डंप कर सकते हैं। And that Google Drive link I share with Gurmel साहब। एंड तक देखिए वीडियो, आपका काम बड़ा इंपॉर्टेंट है, मैं बताऊंगा, आते हैं उस पर। मेरा मैसेज गेमिंग कम्युनिटी के लिए, जितने भी बड़े क्रिएटर्स हैं, जितने भी बड़े गेमिंग क्रिएटर्स हैं या यूट्यूब क्रिएटर्स हैं, मेरा उनसे एक ही सवाल है, क्या आपके घर में किसी के साथ ऐसा हो तो क्या आप चुप बैठे रहेंगे? क्या बॉलीवुड में कुछ हो जाता है या बॉलीवुड स्टार्स चुप हो जाते हैं, उनको अपनी इमेज की परवाह होती है, पर यूट्यूब कम्युनिटी डिफरेंट है। जितना मैंने आप लोगों को देखा है आप डिफरेंट हो, तो क्यों आप नहीं खड़े हुए इस वक्त पारस के साथ? जब पारस ने अरुणाचल प्रदेश का इंसिडेंट हुआ था, उसने कुछ कमेंट्स किए थे, तो मैं I was first one to make a video against him, but when the need arised तो I was the first one to support him as well. But where are you guys? उस वक्त आप लोग ने भी उसके अगेंस्ट बोला था, पर अब आप लोग कहां हैं? वो कहां हैं लोग जो उस वक्त पारस के अगेंस्ट बोले थे? अब वो सपोर्ट में क्यों नहीं आ रहे? क्या ये मामला छोटा है? किसी मां का इकलौता बच्चा, कार्डिंग स्कैम, फाइनेंशियल फ्रॉड आपकी गेमिंग इंडस्ट्री को हिट कर रहा है, आपकी यूट्यूब इंडस्ट्री को हिट कर रहा है। इतना वायलेंट ये एपिसोड हुआ, इंसिडेंट हुआ, क्या आपकी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है? क्या बस कुछ क्रिएटर्स ये करेंगे? I know that many people are doing these videos for views, but आप जो बड़े क्रिएटर्स हैं, आपका बस एक मेंशन Instagram पे या ट्विटर पे या यूट्यूब पे या इस वीडियो को शेयर करके या एक मेंशन ही कर दो, जस्टिस फॉर पारस ही लिख दो, बहुत काम आएगा, उससे प्रेशर बनता है। जितने भी लोग देख रहे हैं जो एक्सपेक्ट करते हैं ऐसे बड़े क्रिएटर्स से कि वो इन मामलों में कुछ बोलें, उनको टैग करा जाए, उनसे ये वीडियो शेयर किया जाए। मेरी इतनी गुजारिश है। And I am sure I trust some of them who I personally know कि वो जरूर डायरेक्टली नहीं तो इनडायरेक्टली सपोर्ट करेंगे, आगे आएंगे। कौन लेगा लीड, कौन सा बड़ा क्रिएटर लेगा लीड, मैं देखूंगा। अब आता हूं लास्ट चीज पे जो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। लिंक दिया हुआ है नीचे, रजिस्टर कर लेना, अपडेट सारे मिलते रहेंगे इस कैंपेन के लिए। बट अभी जो करंट कैंपेन है गाइस वो ये है, सिंपल, इस वीडियो को मार्क करिए ट्विटर पे, हैशटैग एक्सपेडाइट इन्वेस्टिगेशन, ये ट्विटर पे आप ट्वीट करिए जस्टिस फॉर पारस के साथ, क्योंकि यहां जैसे मैंने बताया कई डिपार्टमेंट्स अगर कोऑर्डिनेट करें तो पुख्ता सबूत भी मिलेंगे और जल्दी से जो मुजरिम है उसको सजा भी मिलेगी। नहीं तो अकेले भाई साहब गुरमेल क्या कर लेंगे, पर मेरा साथ आपको देना है। और I expect some big creators to come forward. कौन आएगा सामने, मैं भी देखूंगा, आप भी देखिए।